आज हम जानेंगे amway business के 9 Core Steps के बारे में, जिन्हें फॉलो किए बिना आप amway business में सक्सेस को हासिल नहीं कर सकते। तो चलिए जानते हैं कि आखिरकार ये 9 Core Steps क्या हैं और जिन्हें फॉलो करना इतना इम्पोर्टेंट है। Step number 1, read 30 minutes daily. यहाँ आपको कुछ बुक्स पढ़नी होगी जिन्हें आपको सिर्फ दिन में 30 मिनट्स पढ़ना है। ये बुक्स आपको अंदरूनी और बाहरी दोनों रूपों से विकसित करने में आपकी हेल्प करेगी। इससे आपको बिजनेस की नॉलेज मिलेगी और आपकी अपनी पर्सनैलिटी डेवलपमेंट में भी हेल्प मिलेगी। Step 2, listen to 1 tape per day. यहाँ आपको एवरीडे एक सीडी सुननी होगी। ये उन लोगों की सीडी है जो ऑलरेडी amway business में सक्सेस हैं। इनके एक्सपीरियंस को जानकर आपको अपनी कमियों का पता चलेगा, यानी कि जो भी आप में कमी है उसे आप खत्म कर सकेंगे। ये सीडी आपको मोटिवेट करेगी। Step 3, attend all functions. Amway के सेमिनार्स बहुत ही पावरफुल होते हैं। इनसे आपको नए लोगों से मिलने का और न्यू न्यू स्किल को सीखने का मौका मिलता है। हो सके तो इस सेमिनार्स को मिस ना करें। Step 4, show the plan. ये स्टेप बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपको अपना बिजनेस प्लान दिखाना बहुत ही ज़रूरी है। जब तक आप खुद का बिजनेस प्लान नहीं दिखाते हैं तब तक ये बिजनेस आपका अपना नहीं होता है। अगर आप अपने अप्लायंस से प्लान शो करवाते हैं तो ये बिजनेस आपकी अप्लायंस का है, आपका नहीं। इसलिए जैसा भी आता है अपना खुद का प्लान दिखाएं। Step 5, use the products. क्योंकि amway business product based business है, ये आपकी खुद की शॉप है, तो फिर आपको मार्केट से प्रोडक्ट परचेस नहीं करने हैं। आपको 100% amway के प्रोडक्ट्स यूज़ करने हैं, क्योंकि जब तक आप खुद प्रोडक्ट्स यूज़ नहीं करेंगे तब तक आप प्रोडक्ट्स का एक्सपीरियंस शेयर नहीं कर पाएंगे। Step 6, make retail sales. Business के लिए आपको कस्टमर की ज़रूरत होती है। आपके 2 से 10 तक पर्सनल रिटेल कस्टमर होने चाहिए। जब तक आपके अपने कस्टमर नहीं होंगे तब तक आप अपने टीम मेंबर्स को कस्टमर बनाना कैसे सिखाएंगे। Step 7, be teachable. अगर आप एक टीचर और एक लीडर बनना चाहते हैं तो इसके लिए आपको सबसे पहले एक स्टूडेंट बनना पड़ेगा। जब आप स्टूडेंट के रूप में शुरुआत करते हैं तब आप एक एक्सपर्ट बन जाते हैं और आप टीचर बन जाते हैं। आपका काम लोगों को पढ़ाना है और सिखाना है, क्योंकि ये बिजनेस टीचिंग और कोचिंग का है। Step 8, be accountable. हमेशा अकाउंटेबल रहें। पैसों के लेन देन में हमेशा अलर्ट रहें। ना तो किसी को पैसा उधार दे और ना ही किसी से पैसा उधार ले। Step 9, counsel with your uplines. हमेशा अपनी अप्लायंस की काउंसलिंग में रहें, हमेशा उनसे कनेक्ट रहें। एवरी मंथ अपनी अप्लायंस से काउंसलिंग करें और अपना मंथली टारगेट यानी कि अपना मंथली गोल सेट करें। अगर आप इन 9 Core Steps को फॉलो करते हैं तो आप amway business में जरूर सक्सेस होंगे। अगर मेरी वीडियो आपको यूजफुल लगी हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।